Hello student, welcome to Anoop study zone. आप सभी लोगों का anoop study zone में स्वागत है। पिछले क्लास में हम लोग पढ़ रहे थे इकाई अंक, है ना। इकाई अंक को देखते हुए हम लोग आगे बढ़ते हुए आज कुछ एक दो पॉइंट इसमें बचा हुआ है, उसको देख लेते हैं। उसके बाद हम लोग चलेंगे sthaniy maan और जाति मान को देखेंगे और फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे शून्यों की संख्या, जिससे आपका number system में वेटेज अच्छा रहता है। एग्जाम में प्रश्न पूछता है zero ki sankhya बता दीजिए कितनी है, इकाई अंक भी पूछता है। तो दो चीज़ें छुटी हुई हैं। सबसे पहले तो आप एक सवाल को दे रहा हूँ, उसको सॉल्व करिए। ठीक है, इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं तो सबसे पहले हमने जो आपको नियम बताया है उस पर फॉलो करना है, है ना। कैसा नियम क्या है, तो इकाई अंक ज्ञात करना है। इकाई अंक मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि किस तरह से निकालेंगे। यदि आपने नहीं देखा है पहली क्लास तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां पे जाके पहली क्लास को देख लीजिए और उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि इकाई अंक निकालते कैसे हैं। तो ये क्वेश्चन आपको बड़ी ही आसानी से सॉल्व हो जाएगा। हमने कहा था कि आपको मैं ईजी, मॉडरेट और हाई लेवल का क्वेश्चन कराने वाला हूँ पुलिस के हिसाब से। हाई लेवल तो अभी बहुत ज़्यादा हाई लेवल करा देंगे तो पुलिस के हिसाब से कोई मतलब नहीं रह जाएगा, बहुत टफ टफ क्वेश्चन होते हैं इसके। लेकिन हाई लेवल नहीं, हम लोग इजी मॉडरेट करेंगे। उसी मॉडरेट में देखेंगे जो हाई हो सकता है पुलिस के लेवल के हिसाब से, वो हम लोग देखते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, अब इसमें इसको सॉल्व करने तक हमको ये देखना होगा कि इसका इकाई अंक क्या होगा। तो इकाई अंक कैसे निकालते हैं, हमने बताया था इसका 5 ले लीजिए। अब यहाँ पर देखिए 5 है, तो 5 कौन कौन से ऐसे अंक होते हैं जिनमें कितना भी घात लगा दीजिए वो हमेशा वही रहेंगे उसका इकाई अंक। तो 0, 1 और 5 और 6, ये हमेशा इसका इकाई अंक कितना भी घात कर लीजिए, उसका कितना भी बार मल्टीप्लाई करेंगे वो हमेशा इकाई अंक इतना ही देगा। 0 का 0 होगा, 1 का 1, 5 का 5 और 6 का 6 होगा। तो यहाँ पर 5 है तो इसका इकाई अंक निकालेंगे तो 5 ही हो जाएगा। माइनस करेंगे, यहाँ पर 3 है, मैंने बताया था 4 से कोई संख्या तभी कटती है जब उसके अंक अंत में 2 अंक जो होते हैं वो क्या हो जाए, डिवाइड हो जाए 4 से। तो यहाँ पे हमने क्या कहा था, 2 ही अंक हमको ले लेना है, तो ले लीजिए। चलिए ये हो गया। दूसरे ब्रैकेट में क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी हमको 9 ले लेना है और यहाँ पे 2 अंक ले लेना है, 56 माइनस ये 4 है, 4 की घात 11 कर लीजिए। उसी तरह से यहाँ पे क्या करें, 7 935 है तो यहाँ पे सिर्फ 35 ले लीजिए। बस आपका प्रश्न ये क्या बन गया, इकाई अंक के लेवल का बन गया। अब हमको यहाँ पे इकाई अंक देखना है कैसे। अब यहाँ पे 5 है तो 5 को रहने दीजिए, है ना। यहाँ पर हमको करना है 4 से भाग। जैसे ही 4 से भाग करेंगे तो यहाँ पर जाएगा 17 बार, तो शेष कितना बचेगा, 3 के घात में 1 शेष बच जाएगा। ठीक है, यहाँ पर दूसरे में देखेंगे 9 में, यहाँ से 4 से भाग दीजिए, है ना, तो कितनी बार जाएगा, ये कट जाएगा। तो यहाँ पे जैसे ही मैंने बताया था, जब 4 से भाग देते हैं आप, तो मान लीजिए आपने 56 से भाग दिया तो कितनी बार जाएगा, ये देखिए कितनी बार गया, 14 बार। शेष कितना बचा, एक भी शेष नहीं बचा। जब 0 शेष बचता है उस कंडीशन में हमको घात में कितना लगाना पड़ता है, 4 लगाना पड़ता है। आगे देखेंगे यहाँ पर 4 के घात में 11 है, अब यहाँ पर 11 है, 4 से भाग देंगे तो कितना बचेगा, कितना बचेगा, 3 बचेगा।
आगे देखेंगे, आगे क्या है, 7 है, 7 के घात में 35 है। अब यहाँ पर कितना बच जाएगा, यहाँ पर भी 35 में भाग देंगे तो कितना होगा, देखिए 35 में भाग दीजिए 4 का, है ना, कितनी बार जाएगा, जहाँ पढ़ेंगे तो 8 बार जाएगा, 32। कितना शेष बचेगा, 3 शेष आपका बच जाएगा, तो 7 के घात में 3 हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर ये ध्यान देना है कि जब आपको प्रश्न नहीं आ रहे हों तो आप भाग कर सकते हैं, या तो यदि आपको टेबल याद है तो तुरंत कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए ये आसान हो गया, इसका 5 हो गया, ये 3 हो गया, और ये कितना हो गया 9। यहाँ पर इकाई अंक क्या आएगा, इकाई अंक हमको निकालना है, तो 9 यहाँ पे देखिए 4 बार गुणा करेंगे, 9 गुणे 9 गुणे 9 गुणे 9, 4 बार जैसे ही करेंगे, देखिए इसका 9 9 81 1 होता है, इसका भी क्या होता है 81। देखिए दोनों का इकाई अंक का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका इकाई अंक 1 हो जाएगा। यहाँ पर है आपका 4, 4 गुणे 4 गुणे 4, 3 बार करना है हमको, है ना। यहाँ पे इसका गुणा करेंगे 4 चौक 16 होता है, 6 इकाई अंक होगा, और 6 का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा 24, है ना। 24 का इकाई अंक क्या होगा, 4 हो जाएगा, इसको आप 4 कर लीजिए। फिर गुणा करेंगे तो इसका कितना हो जाएगा, 7 गुणे 7 गुणे 7 हो जाएगा, है ना। 7 से 49 9 और 9 से 63, आपका 3 जो होगा यहाँ पे इकाई अंक आ जाएगा। तो आप ऐसे कर सकते हैं, नहीं तो आप अपने मन में भी काउंट कर सकते हैं। ये तो सिर्फ आपको समझाने के लिए है कि कैसे इसका इकाई अंक आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब बात है कि अब हम लोग क्या करेंगे। अब इसको माइनस करिए, 5 में से 3 गया 2, गुणे ब्रैकेट हटा दीजिए। अब यहाँ पर देखिए 1 माइनस 4, मैंने यहाँ पर आपको बताया था माइनस नहीं करना है, आपको माइनस नहीं करना है। 1 माइनस 4 है तो आप इसमें 1 और आगे लगा दीजिए। आपको पता है ना, जैसे कि जब बड़े छोटे संख्या में से बड़े को घटाते हैं तो बगल वाले से उधार लेते हैं, तो यहाँ पर भी आपको उधार लेना है। जैसे ही उधार लेंगे 11 हो जाएगा, 11 में से 4 गया 7 हो जाएगा, फिर गुणा ये आ जाएगा और 3 पहले से ही है। और जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, 7 दूनी 14 त्या 42, तो 42 हो गया। तो 42 में भी इकाई अंक क्या है, 2, तो इसका जो आंसर आएगा ना वो क्या हो जाएगा, 2 इसका आंसर आ जाएगा। इकाई अंक इसका क्या आएगा, 2 आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्या करेंगे इस प्रश्न को। अब देखिए आपके ये डाउट होगा कि इस इतना जो है लेंदी प्रश्न आएगा क्या एग्जाम में। आपको मेरा बस यही सुझाव है कि आप प्रश्नों को सॉल्व करना सीखिए। किसी भी तरह से प्रश्न आता है उसको आप सॉल्व करना सीखिए। आपको बेसिक मैंने बता दिया है कैसे इकाई अंक निकालना है और कंसेप्ट भी मैंने बता दिया है पहली क्लास में। तो यहाँ पर आपको यही सीखना है कि किस तरह से हम लोग प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, या टफ आता है या मॉडरेट आता है या तो ईजी आएगा तो ईजी होगा। तो इसका इकाई अंक क्या हो जाएगा, 2। आंसर आपका इसका क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे के प्रश्न में देखते हैं आगे के प्रश्न को कैसे सॉल्व करेंगे।
ठीक है, अब देखिए प्रश्नों को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर आपको पता होगा, ये जैसे मान लीजिए 10 और ऐसे करके लिख दिया गया, ये जो सिंबल होता है ना, इसको कहते हैं फैक्टोरियल। क्या कहते हैं? फैक्टोरियल। यदि आपको कभी भी ऐसे करके भी 10 मिल गया तो इसको भी कहते हैं 10 का फैक्टोरियल। अब ये फैक्टोरियल क्या होता है इसको समझना है, है ना। हेडिंग डालेंगे आप क्या, फैक्टोरियल। अब यहाँ पे फैक्टोरियल हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं इसको आराम से समझेंगे। फैक्टोरियल से सीधे प्रश्न पूछता है, बता दीजिए 10 फैक्टोरियल का इकाई अंक क्या होगा। इकाई अंक भी पूछता है। इसके बाद हम लोग फैक्टोरियल आगे जीरो की संख्या में भी पढ़ेंगे। तो कंसेप्ट जो है इसका बेसिक यहीं पर जान लेते हैं। जीरो की संख्या में भी हम लोग देखेंगे एक बार, लेकिन यहाँ पर आपको जानना जरूरी है कि इकाई अंक में कैसे हम लोग निकालेंगे फैक्टोरियल। तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए, यदि हमने कहा 1 का फैक्टोरियल तो इसका मतलब क्या होता है, 1। 1 का फैक्टोरियल क्या होगा, 1 होगा। हमने कहा 2 का फैक्टोरियल, तो 2 का फैक्टोरियल पहले 2 लिखिए, फिर उसके बाद क्या आता है, 1 आता है। ये आपका 2 का फैक्टोरियल हो गया। और तीसरा क्या है, 3 का फैक्टोरियल, तो 3 से प्रारंभ करिए और 1 तक जाइए। 4 का फैक्टोरियल क्या होगा, 4 से प्रारंभ करिए और कहाँ तक जाएंगे, 1 तक जाएंगे। ये होता है फैक्टोरियल। मतलब ये जब कोई भी संख्या आपको फैक्टोरियल कह के दिया जाए तो आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि ये जो फैक्टोरियल दिया उस संख्या से लेके घटते क्रम तक हमको 1 तक जाना है, वो होता है फैक्टोरियल। इसी के आगे चलेंगे, यहाँ पे देखेंगे 5 फैक्टोरियल, तो 5 गुणे 4 गुणे 3 गुणे 2 गुणे 1 हो जाएगा। 6 का फैक्टोरियल क्या होता है, 6 गुणे 5 गुणे 4 गुणे 3 गुणे 2 गुणे 1 हो जाएगा। इसी तरह से 7 का फैक्टोरियल क्या होगा, 7 6 5 4 3 2 1। इसी तरह से हम लोग बढ़ते चले जाएंगे। तो आप एक बात ध्यान दीजिए, जब भी इकाई अंक पूछता है, क्या पूछता है, जब भी इकाई अंक पूछता है तो हमको सबसे अंतिम वाला संख्या बताना पड़ता है। अब मान लीजिए आपसे 1 का फैक्टोरियल का पूछ दिया, बताइए इकाई अंक, तो यहाँ पर सिंपल सा आपको दिख रहा है कि 1 ही होगा। चलिए 2 फैक्टोरियल है तो इसका क्या हो जाएगा, 2 ही हो जाएगा। 3 फैक्टोरियल कह रहा है तो अब क्या होगा, 2 3 6 हो जाएगा, मतलब इसका भी इकाई अंक आपका 6 होगा। 4 फैक्टोरियल है तो 4 3 12 दूना 24, इसका क्या हो जाएगा, 24 हो जाएगा, लेकिन इसका इकाई अंक क्या होगा, 4 हो जाएगा। 5 फैक्टोरियल का क्या हो जाएगा, ध्यान से समझते चलिए, है ना, 120 हो जाएगा, इसका इकाई अंक 0 हो जाएगा।
ठीक है, अब यहाँ पे 6 फैक्टोरियल दिया हुआ है, 6 फैक्टोरियल का क्या हो जाएगा 720, कितना हो जाएगा 700, इसका भी इकाई अंक क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा। तो एक बात याद रखिए, जब संख्याएं 0 कब होती हैं, 0 इकाई अंक में तभी होगा जब मल्टीप्लाई में 5 और 2 का गुणा हो। यही एक ऐसा पेयर होता है जब हमको क्या देता है, शून्य देता है। तो अभी हम शून्य की संख्या में पढ़ेंगे, लेकिन अब ये देखिए जैसे ही 4 के बाद आप 5 में आएंगे, आपको ये पता हो गया कि 5 के बाद हमको जाके 4 भी आएगा, 2 भी आएगा। तो 5 का हम सम संख्या में गुणा करते हैं तो क्या आता है, 0 आता है। 5 का विषम संख्या में गुणा करते हैं तो क्या आता है, 5 आता है। तो यहाँ पर आपको यही समझना है, ये जो 5 का फैक्टोरियल है इसके बाद जितना भी फैक्टोरियल आएगा उसमें ये वाला पेयर मिलेगा ही मिलेगा, 5 और 2 का, है ना। इस तरह से आप समझते हैं, बहुत सारे 5 मिलेंगे, बहुत सारे 2 मिलेंगे, तो वो अंत में क्या हो जाएगा, 0। तो मतलब ये यदि आपसे 5 के बाद का फैक्टोरियल पूछ रहा है तो उसका इकाई अंक हमेशा क्या होगा, 0 होगा। लेकिन यहाँ पर 1 से 4 तक आपको ध्यान में रखना है। 1 का इकाई अंक 1 ही होगा, 2 फैक्टोरियल का इकाई अंक 2 होगा, 3 फैक्टोरियल का इकाई अंक 6 होगा और 4 फैक्टोरियल का इकाई अंक 4 होगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। 1 का 1 होता है, 2 का 2 होता है, 4 का 4 होता है, 3 का बस आपका क्या याद करना है, 6 होता है। तो इस तरह से आपको ये समझना है कि फैक्टोरियल क्या होता है और ये हम लोग इकाई अंक कैसे निकालेंगे। क्लियर है? यहाँ तक तो कोई डाउट हुआ नहीं होगा, डाउट होगा तो आप बताइएंगे, ठीक है। चलिए अब हमको क्या समझना है, कुछ प्रश्न देते हैं, प्रश्नों को समझते हैं। चलिए यहाँ पर है एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ, इसको समझिए। 1 factorial plus 2 factorial plus 3 factorial plus 4 factorial, है ना, प्लस डॉट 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 हम जाएंगे प्लस 3 3 3 3 फैक्टोरियल में आपको क्या बताना है, इकाई अंक बताना है। कि बता दीजिए कि जब हम इन सब को जोड़ेंगे, अब 1 फैक्टोरियल का मतलब क्या, 1, 2 फैक्टोरियल का मतलब क्या, 2, 3 फैक्टोरियल का मतलब क्या हो गया, 6 हो जाएगा, 4 फैक्टोरियल का मतलब क्या हो जाएगा, 24 हो जाएगा, 5 फैक्टोरियल इसके बाद होगा 120। मतलब ये सभी संख्याओं को हमको जोड़ देना है 3333 तक, और उसके बाद बताना है कि इकाई में या सबसे अंत में कौन सा संख्या होगा। तो आपको अच्छी तरह से पता है कि यदि हम यहाँ से देखें तो 1 का फैक्टोरियल 1 होगा, प्लस कर लीजिए, 2 का फैक्टोरियल 2 होगा, इसको भी प्लस कर लीजिए, 3 का आपका क्या होता है, 3 का क्या होता है, 6 होता है, और 4 का आपका टोटल करेंगे तो 24 हो जाएगा।
यहाँ तक तो आपको समझ में आया होगा। इसके आगे हम लोग जितना भी बार जाएंगे सबका इकाई अंक क्या होगा, जीरो ही होता चला जाएगा। सबका इकाई अंक क्या होगा, जीरो होता चला जाएगा। तो मतलब ये अब यहाँ पर जितने भी आएंगे सभी के इकाई अंक में क्या होंगे, जीरो होंगे। यहाँ पर भी इसका इकाई अंक क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, 24 था तो। अभी हम सभी इकाई अंक को जोड़ लेते हैं और जैसे ही जोड़ेंगे आपको पता चल जाएगा कि इसमें इकाई अंक क्या होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 6 4 10, दोबारा 1 13, बस 13, बाकी सब तो आगे 0 0 ही है होंगे इकाई अंक में। तो यहाँ पे 13 आ गया और इसका जो 3 है यही इकाई अंक हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, इकाई अंक। ठीक है, समझ में आया? ठीक है, यदि कहीं पर भी डाउट होता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, है ना, रिप्लाई जरूर दिया जाएगा। अब हम लोग एक बात बताते हैं कि थोड़ा सा टेक्निकल इशू चल रहा है, जिसके कारण जो मैथ की क्लास है उसका टाइमिंग ही पोस्टपोन कर दिया जा रहा है। इस जो मैथ का टाइमिंग होगा अब आपका 3 बजे डेली जो होगा अपलोड होगा, है ना। 3 बजे डेली आप क्लास में जुड़ेंगे मैथ के लिए। बाकी सारे क्लासेस का टाइमिंग अपने टाइमिंग पे होता है। हाँ, ये हो सकता है कि 2 मिनट, 4 मिनट, 5 मिनट लेट हो जाए, लेकिन टाइमिंग सभी क्लासेस का वही रहने वाला है। बस मैथ का जो टाइमिंग होगा वो डेली आपको 3 बजे मिलेगा, है ना। मैथ की क्लास आपको कितने बजे मिलेगी डेली, 3 बजे। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। चलिए अब हम इसके बाद आगे चलेंगे। अगला प्रश्न क्या है उसको देखेंगे। अगला प्रश्न है आपका 1 के घात में 1 फैक्टोरियल के घात में 99 प्लस 2 फैक्टोरियल के घात में 98 प्लस 3 फैक्टोरियल के घात में क्या हो जाएगा 97 प्लस 4 फैक्टोरियल के घात में आपका हो जाएगा 96। ऐसे ऐसे करते करते हम लोग जाएंगे 99 और इसके फैक्टोरियल इसके घात में क्या हो जाएगा 1। इसमें आपको बताना है कि इकाई अंक क्या होगा। इसमें क्या बताना है, इकाई अंक क्या होगा। देखने में जैसे ही एग्जाम में प्रश्न आएगा ना तो आपको चक्कर आने लगेगा, नहीं समझ में आएगा। लेकिन आप ये क्लास देखे हैं तो आपको तुरंत समझ में आएगा, क्योंकि हमको क्या करना है भाई, हमको इकाई अंक ही तो निकालना है। क्यों हम इन झमेलों में पड़ेंगे, कोई टेंशन नहीं है, बस ध्यान से समझिए। हमको यहाँ जैसे ही 4 तक देखना है, 4 के बाद जैसे ही 5 फैक्टोरियल आएगा तो उसका कितना भी घात कर लीजिए इकाई अंक 0 होने वाला है। उसके बाद से हमसे कोई मतलब नहीं है कि आगे चलकर क्या होगा क्या नहीं, है ना। तो क्योंकि इकाई अंक 0 होगा, हम लोग क्या करेंगे, 1 से लेके 4 तक का संख्याओं का इकाई अंक निकाल लेंगे और बाकी तो 0 ही रहेंगे, तो नहीं मतलब है। तो यहाँ पे देखिए 1 फैक्टोरियल के घात में 99 है, 2 फैक्टोरियल के घात में 98 है।
अब इकाई अंक आपको निकालने आता है। एक फैक्टोरियल का आप कितना भी एक का घात में 99 लगा दीजिए, ये तो हमेशा एक ही रहने वाला है। प्लस से ये 2 है, 2 फैक्टोरियल का मतलब 2 होता है। देखिए 2 फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, 2 होता है, तो 2 के घात में क्या हो जाएगा, 98 हो जाएगा। प्लस 3 फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, देखिए 3 फैक्टोरियल का मतलब होता है 6, तो 6 के घात में क्या हो जाएगा, 97, और प्लस 4 फैक्टोरियल है, 4 फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है, 24, तो 24 का हम सिर्फ 4 ले लेते हैं, इसके घात में क्या हो जाएगा, 96। बाकी आगे सब क्या है, 0 है इकाई अंक। अब बताइए 1 के घात में 99 करेंगे, कितना भी कर लीजिए इकाई अंक हमेशा एक ही आएगा। 2 के घात में 98 है, तो यहाँ पर ध्यान से समझ लीजिए, इसको हम 4 से पहले क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, है ना। डिवाइड करेंगे कितना बचेगा आपको, जब जैसे 98 से तुरंत डिवाइड कर लीजिए 4 से, 4 दूनी 8, 1 18, है ना, 4 चौका 16, कितना बच गया, 2 बच गया। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, 2 के घात में 2 कर दीजिए, प्लस 6, 6 एक ऐसी संख्या है जिसके घात में आप कितना भी घातांक जोड़ दीजिए लेकिन वो अपना इकाई अंक 6 ही रखेगा हमेशा, तो इसका इकाई अंक 6 ही आ जाएगा। उसी तरह से यहाँ पे 4 है और यहाँ पे है आपका 96, है ना, क्या है, 96। तो ये तो आपका कट जाएगा, क्योंकि जैसे ही यहाँ पे 6 होगा तो ये भी 6 हो जाएगा और ये कट जाएगा। जैसे ही कट जाएगा तो 4 के घात में आप क्या रखेंगे, 4। अब इसी को हमको प्लस करना है, 1, ये 2 4 हो गया, ये 6 हो गया, यहाँ पे 4 गुणे 4 गुणे 4 गुणे 4, इसका इकाई अंक हम लोग निकाल लेंगे तो 4 चौक 16 ये हो जाएगा, 4 चौक 16 ये हो जाएगा, ये 6 6 का मल्टीप्लाई कर लीजिए तो कितना भी 6 6 का मल्टीप्लाई करेंगे इकाई अंक 6 ही आएगा। इसके आगे चलेंगे तो इसको जोड़ दीजिए, 6 6 12, 4 16 1 17, आपका कितना आ गया 17, तो इकाई अंक क्या हो जाएगा 7, ये क्या हो जाएगा इकाई अंक। ठीक है, समझ में आया? यहाँ तक कोई डाउट होगा तो बताइएगा। हाँ ये है कि ये जो प्रश्न है थोड़ा सा मॉडरेट है। चलिए दो प्रश्न और देखते हैं। तो यदि आपसे कभी पूछा गया कि बता दीजिए कि 100 फैक्टोरियल का इकाई अंक क्या होगा, है ना, 100 फैक्टोरियल का इकाई अंक क्या होगा, तो आप आंख बंद करके कहेंगे 100 फैक्टोरियल का इकाई अंक क्या होगा, 0। 532 फैक्टोरियल का इकाई अंक क्या होगा, 0। 368 का फैक्टोरियल का इकाई अंक क्या होगा, 0। इजी है, मैंने आपको बताया, बस आपको कहाँ पर ध्यान में रखना है, 1, 2, 3 और 4। प्रश्न का मामला तब फंसेगा जब आपसे कहेगा 1 फैक्टोरियल प्लस 2 फैक्टोरियल, इसमें बता दीजिए कि इकाई अंक क्या होगा, तब आपको यहाँ पे 0 नहीं करना है। 1 फैक्टोरियल का 1 होता है प्लस 2 फैक्टोरियल का 2 होता है, 2 1 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा 3, और यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होगा। ठीक है, तो इस तरह से हमारा जो इकाई अंक का टॉपिक है यहाँ पर समाप्त होता है। चलिए अब इसके बाद हम लोग थोड़ा सा पढ़ते हैं sthaniy maan और जाति मान। हालांकि ये आप लोग बचपन से ही पढ़ते चले आ रहे हैं और आप लोगों को पता भी है, लेकिन सिलेबस में है, प्रश्न एक दो बार पूछा है एग्जाम में, तो हम लोगों को वहाँ पे number system में इसकी चर्चा करनी चाहिए। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखेंगे sthaniy maan और जातीय मान। क्या है? sthaniy maan और जातीय मान। अब देखिए होते क्या है, प्रश्न का तरीका क्या होता है पूछने का, बहुत ही इजी होता है, बहुत ही आसान होता है। ऐसे प्रश्न बहुत ही आसान होते हैं ना, इसको समझिए। sthaniy maan का इंग्लिश में होता है place value, है ना, और जातीय मान का क्या होता है, face value. ठीक है, आप देखिए place value मतलब जहां पर प्लेस उसका होगा, face value मतलब उसका फेस। आपसे कहा गया 3 4 8 9 2, sthaniy maan का मतलब उस स्थान से लेना है, जातीय मान वो स्वयं में कौन से जाति का है। मान लीजिए आपसे पूछा कि बता दीजिए 8 का sthaniy maan क्या होगा। जब आपसे sthaniy maan पूछेगा तो आपको ये 8 लेना है ऐसे, और इसके बाद कितने अंक हैं, 2 अंक हैं, तो 2 शून्य लगा देना है। जैसे ही आप 2 शून्य लगाएंगे तो आप बताएंगे कि उसका जो place value है, उसका जो sthaniy maan है वो 800 होगा। लेकिन इसका face value क्या होगा, तो इसका face value ये स्वयं ही होगा, है ना। ये जो face value होगा, जातीय मान जो है वो स्वयं 8 होगा। मान लीजिए कहा गया 38 में 8 का जो है क्या हो जाएगा sthaniy maan, तो आप कहेंगे 8, क्योंकि इसके बाद तो कोई अंक नहीं है तो 0 भी नहीं लगाना है। इसका जातीय मान क्या हो जाएगा, जातीय मान भी 8 हो जाएगा। इसका जो है sthaniy maan और जातीय मान दोनों क्या हो जाएंगे, 8 ही हो जाएंगे। तो sthaniy maan का मतलब जब भी कोई आपको संख्या दी हुई हो, मान लीजिए 79238 दिया गया है, इसमें आप बता दीजिए कि sthaniy maan क्या है, है ना। तो आप क्या कहेंगे, इसका जो sthaniy maan होगा किसका, 9 का। 9 का sthaniy maan क्या हो जाएगा, 9 का sthaniy मान क्या होगा, 9 लिखेंगे, कितने अंक बचे, 3, 1 2 3, तो ये आपका क्या हो जाएंगे sthaniy maan. जातीय मान 9 का क्या होगा, स्वयं 9 ही इसका जातीय मान होगा। जातीय मान क्या होगा, स्वयं 9 इसका जो होगा जातीय मान होगा। अब आप एक चीज़ ध्यान से समझिए, क्या प्रश्न परीक्षा में आपसे यही पूछेगा कि एक संख्या दी गई है, इसका जातीय मान क्या होगा, इसका sthaniy maan क्या होगा, यही पूछेगा। आप समझने की कोशिश करिए कि यहाँ पर प्रश्न का तरीका आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या होते हैं। प्रश्न एग्जाम में पूछेगा कैसे, इसको ध्यान से देखिए। प्रश्न पूछेगा, एक संख्या दे दिया 72 73 74, ये एक संख्या है, इसमें कहेगा कि 2 का, किसका, 2 का sthaniy maan, 2 का sthaniy maan और जातीय मान में क्या अंतर है, में क्या अंतर है। तो अब आपको 2 का sthaniy maan निकालना है। इसमें 2 कहाँ है, यहाँ पर है, तो ये हो गया आपका 2। 1 2 3 4 अंक हैं, तो 1 2 3 4 0 लगा दीजिए। ये आपका sthaniy maan हो गया और ये आपका जातीय मान हो गया। जातीय मान स्वयं 2 होगा, इसको अंतर पूछ रहा है, दोनों घटा दीजिए, कितना हो जाएगा, ये 8 हो जाएगा, 9 9 9 1, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो प्रश्न का पूछने का तरीका यही होगा, कभी अंतर पूछ देगा तो कभी योग पूछ देगा तो कभी गुणा कर पूछ देगा, दोनों का मल्टीप्लाई क्या होगा, गुणज क्या होगा। तो इस तरह से आपको निकालना है। बस आपको ये पता होना चाहिए कि sthaniy maan और जातीय मान दोनों क्या होते हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे चलेंगे। अच्छा, एक बात और आपके मन में आ सकता है, चलिए सर यदि इसमें 7 2 7 3 4 में प्रश्न में पूछ दिया, बता दीजिए कि 7 का sthaniy maan क्या होगा, तो ये बता पाना मुश्किल है, है ना, क्योंकि यहाँ पर कितने 7 हैं, 1 2 3, तो आपको कौन सा 7 बताएंगे, क्योंकि इस वाले 7 का sthaniy maan 70 होगा, इस वाले 7 का 7000 होगा, है ना, इस वाले का क्या हो जाएगा, 1 2 3 4 5 0 इसके साथ लग जाएगा। तो ये बताना मुश्किल हो जाएगा कि किस 7 का पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर आपसे sthaniy maan नहीं बल्कि 7 का पूछेगा तो जातीय मान पूछ सकता है, क्योंकि 7 का जातीय मान तो 7 ही होगा। तो ऐसे प्रश्न नहीं आते हैं एग्जाम में, ऐसे दिमाग नहीं लगाने हैं आपको, ठीक है। तो ये जो टॉपिक है यहीं पर क्लियर होता है। इसके बाद हम लोग चलेंगे, देखेंगे कि शून्यों की संख्या को कैसे निकाला जाए, शून्यों की संख्या कैसे निकालते हैं, है ना। यदि आपको चीज़ें जहाँ पर भी थोड़ा सा भी डाउट होता है तो आप तुरंत कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपके सभी कमेंट का जवाब मिल जाएगा, ठीक है। और यदि आपको क्लास समझ में आता है तो कमेंट तो करिए ही, और साथ ही साथ में आपको क्या करना है, शेयर भी क्लास को करना है और लाइक भी करना है। चैनल पे पहली बार रहेंगे तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, है ना। थोड़ा सा हम लोगों को भी लगे कि हाँ ठीक है, कुछ चल रहा है, लोगों को समझ में आ रहा है, स्टूडेंट्स को, सभी लोगों को, तो क्या होता है, मनोबल बढ़ता है, है ना। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे शून्यों की संख्या, है ना, शून्यों की संख्या। अब इसका मतलब क्या है भाई, ये क्या हम लोग पढ़ने जा रहे हैं शून्यों की संख्या। आपसे परीक्षा में कहता है 1 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 4 गुणे 5 गुणे, ऐसे डॉट डॉट करके 100 तक जाएगा और बोलेगा बताइए इसमें कितने शून्य होंगे, है ना। तब आप पूरा गुणा करेंगे एक तरफ से एक तरफ 100 का, उसके बाद देखेंगे अंत में कितना ढेर लग रहा है जीरो का, फिर आप काउंट करेंगे और फिर बता दीजिए कि कितना हो रहा है। या तो ये एक मैं तरीका बता दे रहा हूँ, इसको फॉलो कर लीजिए, आपका चुटकियों में सवाल सॉल्व हो जाएगा। चलिए पहले समझते हैं कि जो शून्यों की संख्या है इसको हम लोग फाइंड कैसे करते हैं, ये होता क्या है पहले ये समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर यदि आप लिखते हैं कि 15 गुणे 17, तो यदि आपसे पूछा गया क्या इसमें जीरो की संख्या आएगी या नहीं आएगी, यदि आएगी तो क्या कितनी आएगी, ये आपसे कहा गया 5 गुणे 4, इसमें क्या शून्यों की संख्या है। आपसे कहा गया 25 गुणे 12, इसमें क्या शून्यों की संख्या है। आपसे कहा गया 13 गुणे 17, है ना, आपसे कहा गया 10 गुणे 17। अब एक बात आप ध्यान से यहाँ पर देखेंगे, क्या देखेंगे कि भाई जब हम लोग 15 में 17 का गुणा करेंगे तो क्या कितने जीरो आने वाले हैं, ये समझना है। जैसे यहाँ पर है 5 गुणे 4, 5 चौका कितना होता है, 20 होता है, है ना। 5 चौका कितना होता है, 20 होता है। जैसे ही 5 में आपने गुणा किया, यहाँ पे देख रहे हैं कितने शून्य आ गए, 1 जीरो। तो आप बता दीजिए कि सर इसमें 1 जीरो होता है। यहाँ पर देखिए 25 गुणे 12, यहाँ पर कितने शून्य होंगे। अब यहाँ पर भी आपको गुणा करना पड़ेगा, तो गुणा करेंगे तो 25 दूना 50 होता है और 25 धामे 250 होता है, इसको जोड़ेंगे तो आपको आएगा 300। कितना आ जाएगा, 300। कितने जीरो होंगे इसमें, 2 जीरो होंगे, है ना। यहाँ पर 13 गुणे 17 कर लीजिए और यहाँ पे 10 गुणे 17, यहाँ पे 170, है ना। ये अभी मैंने छोड़ा हुआ है जानबूझकर, है ना। तो यहाँ पर 170 आ जाएगा, इसमें भी 1 जीरो। आप एक चीज़ नोटिस यहाँ पे करिए, जहाँ पर विषम संख्याएं हैं, जैसे ये भी विषम संख्या है, ये भी विषम संख्या है, तो यहाँ पर जीरो आने की संभावना ना के बराबर है। हालांकि यहाँ पर 5 है, यहाँ पर 13 और 17 है, यहाँ पर भी जीरो आने की संभावना ना के बराबर है, ठीक है। चलिए अब हम बताते हैं कि जीरो आता कैसे है, ये समझिए। ऐसे पहली क्लास में मैंने आपको क्या बताया था कि जब हम 5 का गुणा किसमें करते हैं, जीरो में, तो कितना आता है, जीरो आता है। जब हम 5 का गुणा सम संख्या में करेंगे, किसमें करेंगे, सम संख्या में करेंगे तो भी जीरो आएगा। 5 का जो गुणा होता है वो विषम संख्या में करेंगे, किसमें करेंगे, विषम संख्या में करेंगे तो कितना आता है, 5 आता है। अब ध्यान से यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जीरो आने की जो कैपेबिलिटी है वो हमेशा सम संख्या के साथ, वो भी 5 का हो। मतलब यदि 5 है और उसके साथ आपका सम संख्या है तभी जीरो आ सकता है। यदि 5 के साथ विषम संख्या है तो कभी भी आपका जीरो आएगा ही नहीं। तो यहाँ पर यदि 5 के साथ जीरो है या किसी भी संख्या के साथ जीरो है तो जीरो आना तो तय है, लेकिन 5 के साथ सम संख्या है तो भी जीरो आएगा, लेकिन 5 के साथ विषम संख्या का मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो नहीं आएगा, 5 आएगा। अब ये मैं बता क्यों रहा हूँ, अब यही इसी को यहाँ पर देख लीजिए। यहाँ पर तो 5 था यहाँ पर क्या सम संख्या है क्या? बिल्कुल नहीं है, है ना। जैसे इस 15 को आप तोड़ेंगे तो क्या लिखेंगे, 5 गुणे 3, 17 का तो गुणनखंड होता ही नहीं, 17 गुणे 1 होगा। तो 5 का मल्टीप्लाई आप 3 में करेंगे तो भी 15 आएगा। 15 में जैसे ही 5 7 करेंगे 35 आएगा। तो 5 का जैसे ही विषम संख्या में करेंगे तो अंत में क्या आने वाला है, 5 आने वाला है। उस कंडीशन में कभी जीरो होगा ही नहीं, है ना। अब यहाँ पर देखिए 5 चौका 20, जैसे ही यहाँ 5 था, यहाँ पर एक सम संख्या था, देखिए जीरो आ गया। यहाँ पे 25 है, 25 का मतलब क्या, 5 गुणे 5। यहाँ पर क्या था, ये भी सम संख्या है, जैसे ही 5 5 का मल्टीप्लाई आपने इसमें किया तुरंत आ गया जीरो की संख्या। यहाँ पर ये दोनों भी सम है, इसमें 5 का कोई लेखा जोखा नहीं है ना, तो 2 ही है, तो यहाँ पर तो जीरो आने की ना के बल्कि आएगा ही नहीं कभी। 10 गुणे 17 है तो ये इसमें आपको सीधे एक जीरो दिख रहा है। तो इस तरह से आप शून्यों की संख्या फाइंड करेंगे। एक प्रश्न मैं लिख रहा हूं, इसको समझने की कोशिश करिए। क्या समझेंगे इसमें, 1 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 4 डॉट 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 गुणे 20। इसमें आपको शून्यों की संख्या बताना है। क्या बताना है, शून्यों की संख्या कितनी होगी इसमें शून्य। तो ध्यान से समझिए कितने शून्य है भाई, इसका मल्टीप्लाई करिए तो पहले कितना शून्य होगा। अब क्या करेंगे, 1 का गुणा 2 में करिए, 2 3 6, 6 चौका 24, ऐसे करते हुए आप 20 तक गुणा कर लीजिए, फिर देखिए कितना आता है और अंत में लिख दीजिए शून्यों की संख्या कितनी है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा। क्या हम परीक्षा में बैठेंगे तो इतना लंबा गुणा करके हम देखेंगे क्या शून्यों की संख्या? बिल्कुल नहीं। आपको करना क्या है ये देखिए, हमेशा जीरो आने के लिए हमको 1 5 और 1 2 चाहिए। क्या चाहिए भाई, 1 5 और 1 2, दोनों का गुणा करना होगा। मतलब जैसे ही ये पेयर आपको मिलेगा आपको तुरंत समझ जाना है कि 1 0 का निर्माण हो रहा है। कितने जीरो का, 1 0 का। 1 5 और 1 2 मिलेंगे तो आपको ये समझना है कि 1 0 2 5 2 0, जैसे 5 गुणे 5 2 गुणे 2, 2 5 और 2। यहाँ पर एक पेयर मैंने किसका बनाया है, 5 और 2 का। देखिए एक पेयर यहाँ पे इसका बन रहा है, एक पेयर यहाँ पे इसका बना, दो पेयर बन रहे हैं, यहाँ पे 2 0 हो जाएगा, है ना। यहाँ पर 1 0 था, है ना। ऐसे हिंदी में लिख लेते नहीं तो आप 10 और 20 समझेंगे। 1 0 और ये कितना हो जाएगा, 2 0। समझ में आया? मतलब ये समझना है जब हमको ये पेयर मिलेगा ना तभी हमको 0 मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। सिंपल सा चीज़ है, ये यही वाला रूल है। बस इसको आप अपने तरीके से परीक्षा में कैसे बैठ के सॉल्व करना है ये तो आपको याद ही रहेगा, क्योंकि इसका जो रोल होता है वो इकाई संख्या में भी होता है, है ना। चलिए अब हम लोग इस प्रश्न को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर देखेंगे ध्यान से, 5 गुणे 3 गुणे 3, सॉरी।
5 गुणे 3 गुणे 17 है। कहीं पर भी 5 तो आया है लेकिन 2 कहीं आया है क्या? नहीं आया है, मतलब इसमें 0 होगा ही नहीं। सिंपल सा चीज़ है। यहाँ पर 5 है, 2, यहाँ पर एक 0 क्यों आया? क्योंकि ये जो 4 है ना, ये 2 गुणे 2 होता है। देखिए एक ही पेयर तो बन रहा है 5 और 2 का, जब एक पेयर बनेगा तो एक 0 आया है। यहाँ पर इतना गुणा करने होने की जरूरत नहीं है। 25 था तो 5 गुणे 5, 12 था तो 2 गुणे 2 गुणे 3 कर लीजिए। कितना पेयर बन रहा है? एक पेयर बन गया, 2 पेयर बन गया, है ना। ये 5 2 का, ये 5 2 का। तो आप क्या कहेंगे भाई चलिए ठीक है, कितने जीरो बन जाएंगे? 2 जीरो बन जाएंगे। देखिए यहाँ पे 300 में 2 जीरो आया था, यहाँ पर ना तो 5 है ना तो 2 है, जीरो की संभावना ही नहीं है, है ना। यहाँ पर आपको सीधे एक, यहाँ पर क्या है, 5 गुणे 2 एक खुद ही होता है 10 का, तो एक पेयर तो मिल गया, है ना, एक पेयर मिल गया, इसका मतलब एक जीरो इसमें होगा। देखिए आपके सामने एक जीरो है, ठीक है। इतना चीज़ समझ में आया होगा, है ना। थोड़ा सा आगे देखते हैं। अब आपके मन में ये सवाल उठ रहा होगा तो क्या जब इतना लंबा लंबा सवाल आएगा तो हम लोग क्या करेंगे कि सब पेयर निकालने बैठेंगे क्या? ज़रूर एक बार कोशिश उससे भी करिए, और नहीं समझ में आ रहा है तो एक तरीका और मैं बताऊंगा, है ना। पहले तो आप इस पर फोकस करिए। मान लीजिए आपसे कहा गया, ये वाला सवाल लिखते हैं 25 गुणे लिख लेते हैं 12, क्या लिखते हैं 25 गुणे 12। इसमें यदि आपको पूछ दिया जाए बता दीजिए इसमें शून्य की संख्या, तो आप क्या करेंगे? तुरंत तोड़ दीजिए, 5 5 25 होता है और ये 2 दूनी 4 3 12। देखिए कितने पेयर, 1 2, 2 पेयर बन रहे हैं, इसका मतलब 2 जीरो। या तो आप ये कर लीजिए, देखिए कितने टोटल 5 हैं, 2 5 है, 5 के घात में 2 गुणे कितने 2 हैं, 2 के घात में 2, 3 कितना है 1, रहने दीजिए इसको। तो हमको पेयर किसका चाहिए था? पेयर चाहिए था 5 का और 2 का। देखिए इस पर भी 2 है, इस पर भी 2 है, इसका मतलब इसमें 2 जीरो बनेगा, है ना। एक बात याद रखिएगा, जिसकी संख्या कम होगी 5 में से और 2 में से, उतना ही जीरो बनेगा। जैसे मान लीजिए कल को कोई ऐसा प्रश्न आ गया कि 5 गुणे 5 गुणे 5 गुणे 5 ऐसा प्रश्न बनता है, और गुणे 2 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 7 गुणे ऐसा प्रश्न बन जाता है। तो आप क्या करेंगे, 5 पर यहाँ पे 4 घातांक लगाएंगे, घात लगाएंगे, और यहाँ पे 2 पे 2 ही लगाएंगे। तो आप ये कहेंगे कि नहीं यहाँ पे 4 5 है, यहाँ पे 2 2 है। तो यहाँ पे ये समझना है कि आपको देखिए कौन सा कम है, यहाँ पर 2 वाला कम है, तो यहाँ पर शून्य, यहाँ पर तो 4 5 है, तो पेयर वही बनेगा जिसकी संख्या कम होगी। तो यहाँ पे 2 है तो जीरो की संख्या सिर्फ 2 होगी। लेकिन यही प्रश्न 2 गुणे 2 गुणे 2 गुणे 5 गुणे 5 गुणे 7 हो जाए, तब आपको ये समझना है कि 2 के घात में 3 और 5 के घात में 2 है। तो यहाँ पर देखिए संख्या किसकी कम है, 5 की, तो यहाँ पर 0 की संख्या ये, मतलब 2 और 5 पेयर तभी बनेंगे ना जब वहाँ पे दोनों विद्यमान हो, जितने भी विद्यमान रहेंगे पेयर उतने ही जीरो बनेंगे।
अब संख्या जिसकी ज़्यादा होगा उसको हमको छोड़ देना है। अब पेयर में यही देखना है कि कौन सा पेयर जो बन रहा है 5 2 का बन रहा है, कितना बन रहा है, जितना बनेगा उतना ही 0। ठीक है, इतना समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद आगे चलते हैं, आगे समझते हैं। इस प्रश्न को देखते हैं, एक बार इस प्रश्न को देख लेते हैं फिर आगे। तो ये तो समझ में आ गया होगा कि पेयर हमको ढूंढना है, है ना। अब ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए हम लोग करेंगे क्या, ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पर एक बार 5 मिलेगा, फिर उसके बाद आगे जाएंगे तो 10 में मिलेगा 0, फिर 15 में मिलेगा, फिर उसके बाद तब 20 में मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप ये काम कर सकते हैं कि एक बार तो आपको 5 में मिलेगा, फिर गुणा करते हुए जाएंगे, फिर 10 में मिलेगा, फिर 15 में मिलेगा और फिर उसके बाद 20 में। तो यहाँ पर देखिए 2 तो बहुत, जितनी बार सम संख्याएं आएंगी उतनी बार 2 होगा, 2 तो बहुत सारे हो जाएंगे। तो 2 को मत काउंट करिए, आप सीधे 5 को ही काउंट कर लीजिए। कितने 5 हैं, 2 तो बहुत हो जाएंगे, 2 में भी होगा, 4 में भी होगा, 6 8 10 12 14 सब में 2 है। लेकिन यहाँ पर 5 कितने हैं, क्योंकि मैंने अभी बताया जिसकी संख्या कम होगी उसी को काउंट करके हमको ये बताना है कि 0 की संख्या है। तो सीधे प्रश्न पर आएंगे तो इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर कितने 5 है, 1 5 हो गया। यहाँ पर कितने 5 हो जाएंगे, ये 2 गुणे 5 होता है तो यहाँ पर भी एक 5 मिलेगा, ये 5 गुणे 3 होता है तो यहाँ पर एक 5 मिलेगा, ये कितना होता है 5 गुणे 4 होता है। कितने 5 मिल गए, 1 2 3 4, तो यहाँ पर 4 0 हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे, 4 0 हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर आपको एक बात मैं बताता हूँ, उसको ध्यान से समझिए। क्या समझना है ध्यान से भाई, जब इस तरह के प्रश्न मिले 1 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 4 गुणे 1 से स्टार्ट हो, तब आपको ये देखना है कि अंत में ये क्या लिखा है 20। इसी 20 में यदि आपसे पूछ ले कि इसमें बता दीजिए 3 कितने हैं, इसमें 3 कितने हैं, तो आपको बताना होगा इसमें 3 कितनी बार आएगा। तो आप क्या करेंगे, 20 का भाग देंगे 3 से, जिसकी संख्या पता करनी होगी, चाहे 5 की संख्या पता करनी हो, चाहे 3 की संख्या पता करनी हो, चाहे 2 का, किसी का भी पता करना है, तो आप तुरंत क्या करेंगे उसी से भाग दे दीजिए। 3 कितनी बार जाएगा, 6 बार जाएगा, और तब तक भाग देते रहिए जब तक 1 ना आ जाए, जब तक कट ना जाए, जब तक वो अंत ना हो जाए। जैसे यहाँ पे अब 3 दूना 6, अब ये जाएगा क्या, बिल्कुल नहीं जाएगा, इसमें रोक देना है। आपको ये ध्यान रखना है यहाँ पे शेष कितना बच रहा है वो नहीं लिखना है, आप कितनी बार भाग दे रहे हैं वो लिखना है। तो यहाँ पर कितना हो गया 8, तो आप ये कहेंगे कि ये जो 3 है ना इसमें 8 बार आएगा। अब हमको यहाँ पर इस सवाल में ये पता हो गया है कि 2 जो है वो हर सम संख्या पर आ रहा है, तो 2 का पता करना है क्या, नहीं पता करना है। यदि पता करना होता तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे इसी 20 में 2 का भाग देते चली जाइए, 2 10 बार, 2 पंचे 10 होता है, 2 दूना 4 होता है, है ना, 2 एका 2 होता है, यहाँ तक गया। अब देखिए कितना हो गया, 10 10 5 15, 2 17, 1 18, इसी सब का जो 18 बार इसमें 2 आएगा, तो क्या शून्य की संख्या 18 होगी? बिल्कुल नहीं होगी। जब तक पेयर हम नहीं निकालेंगे, आप निकाल लीजिए। अब यहाँ पर 5 की 5 के भी निकालेंगे क्योंकि हमको 2 और 5 का पेयर चाहिए। 5 चौका 20, अब जाएगा क्या? नहीं जाएगा। इसमें 5 कितनी बार आएगा? 4। अब देखिए 4 आया है 4 बार, तो हमसे क्या मतलब है, यहाँ से हमको सिर्फ 4 तो 2 ले लीजिए, 1 2 3 4, और यहाँ पर 5 कितनी बार आया है? 4 बार आया है। देखिए आप समझ रहे हैं, पेयर बना 1 2 3 4, तो यहाँ पर 4 जो होगा 4 बार 0 आएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। कितनी बार 0 आएगा? 4 बार आएगा। तो आपको यहाँ पर थोड़ा समझ में आया होगा कि यदि मान लीजिए ऐसा प्रश्न मिलता है तो आपको क्या करना है, बस आपको ये जो अंत में दिया रहता है इसी को उठाना है और जिस भी संख्या को पता करना होता है, हमको यहाँ पर पता है कि 2 बहुत हैं तो 5 को ही निकालेंगे। 5 पता कर लीजिए कितने हैं, जितने होगा वही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए एक प्रश्न और मैं लिख रहा हूँ, इसको भी समझने की और बताने की कोशिश करिए। कॉपी पेन लेके बैठा करिए, जब कोई प्रश्न लिखते हैं तो उसको सॉल्व करने की कोशिश किया करिए, सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी, है ना। देखिए अब मैं एक प्रश्न लिख रहा हूँ, इसको बताइए। 1 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 4 गुणे डॉट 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 करके आपको बताना है 40 तक। इसमें बता दीजिए zero ki sankhya कितनी है, शून्यों की संख्या कितनी है। तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको क्या करना है, ये 40 उठा लीजिए, 40 उठा लीजिए और इसमें 5 का भाग देना शुरू करिए, क्योंकि हर एक संख्या, हर एक सम संख्या में 2 होगा, तो 2 को हमको फाइंड नहीं करना क्योंकि 2 हमको पता है कि बहुत ज़्यादा आ जाएगा, तो हमको 5 ही फाइंड करना है। 5 फाइंड कर लीजिए, ये क्या 5 8 40, फिर एक बार जाएगा 5 1 5, तो कितनी बार गया, एक बार, है ना, हो गया। मतलब यहाँ पे देखिए 8 1 9, कितना योग आ गया 9। मतलब ये है कि इसमें जो zero ki sankhya होगी वो कितनी होगी, 9। कुल मिलाकर अब आपको इतनी सारी कंसेप्ट समझने के बाद एक ही चीज़ समझ में आया कि इस तरह के प्रश्नों को हमको पेयर बनाने की ज़रूरत होती है और जो भी अंत में दिया होगा 1 गुणे 2 गुणे जो भी अंत में दिया होगा उसमें 5 का भाग देते चले जाएंगे। याद रखना है यहाँ पर भागफल रखना है, ना कि शेषफल। शेषफल से कोई लेना देना नहीं, शेषफल इसके बाद हम शेषफल प्रमेय पढ़ेंगे, बहुत सारी चीज़ें तब देखेंगे, लेकिन अभी हम यहाँ पर सिर्फ भागफल रखते जाएंगे और सभी भागफल को जोड़ देंगे। इसको छोड़ के 9 बार आया तो 9 बार यहाँ पे शून्यों की संख्या भी कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा। ठीक है, अब एक बात बताइए, मैंने आपसे बताया था कि 10 फैक्टोरियल लिखा हुआ है, तो इसका मतलब क्या होगा, 10 गुणे 9 गुणे 8 गुणे 7 गुणे 6 गुणे 5 गुणे 3 4 गुणे 3 गुणे 2 गुणे 1, यही होगा 10 फैक्टोरियल का मतलब। अब आपसे पूछ दिया गया बताइए 10 फैक्टोरियल में zero ki sankhya कितनी है, तो आपको पहले से ही पता है कि zero ki sankhya आएगी ही आएगी, क्योंकि इसमें पेयर हमने अभी जस्ट बताया कि पेयर क्या बनेगा, 5 और 2 का बनेगा। तो यहाँ पर आप ये समझिए 10 फैक्टोरियल आ गया, इसका मतलब यह है 1 से शुरू होकर 10 तक जाएगा और इसी 10 को उठाना है और 5 से भाग देना शुरू कर देना है।
जैसे ही 5 से भाग देना शुरू करेंगे तो सिर्फ 2 बार जाएगा, तो यही 2 जो होगा 2 शून्य आएंगे इसमें। कितने बार, 2 बार गया तो 2 शून्य, 2 ही 5 होंगे इसमें। और जाहिर सी बात है एक 5 यहाँ पर होगा और एक यहाँ पे 5 गुणे 2 यहाँ पर होगा, तो 2 ही 5 हैं, 2 शून्य हो जाएगा। तो फैक्टोरियल के भी सवाल आएंगे तो आपको ऐसे ही करके सॉल्व करना है। 100 फैक्टोरियल का पूछ दिया, 100 फैक्टोरियल का बता दिए कितने इसमें शून्य होंगे। तो अब क्या करेंगे, 100 में भाग शुरू कर देंगे 5 के, 5 विषम में जाएगा, 5 चौका हो जाएगा, अब यहाँ पे जाएगा नहीं, मतलब 100 फैक्टोरियल में आपके 24 होंगे क्या, जीरो। जब 100 फैक्टोरियल निकालेंगे तो 24 जीरो आपको निकल के चला आएगा। बहुत ही आसान प्रश्न है, ठीक है। चलिए अब हम लोग कुछ अलग प्रश्न करने की कोशिश करते हैं और थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं, दिमाग लगा के जीरो की संख्या निकालने की कोशिश करते हैं। इतना चीज़ समझ में आया होगा, यदि अभी भी थोड़ा सा डाउट होगा तो वीडियो को एक बार फिर से शुरू करके इतना तक देखेंगे, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और उसके बावजूद भी यदि आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट करेंगे, उस कमेंट को देखेंगे हम और उसके बाद जो भी आपका डाउट होगा अगली क्लास में उसको हम लोग क्लियर कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब इसके बाद हम कुछ प्रश्नों को देखेंगे, प्रश्नों को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, तब जाके समझ में आएगा कि जो हमने अभी तक पढ़ा क्या वो समझ में आया, बस वहीं पढ़ रहे हैं हम लोग, है ना। अब आप इस प्रश्न को देखिए और इस प्रश्न में बताना है कि इसमें शून्यों की संख्या कितनी होगी, शून्यों की संख्या कितनी है। तो आपको देखने में लगेगा कि अब मैं चलूँ गुणा करूँ सबका, है ना। तो ऐसा कुछ नहीं करना है आपको। यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पर तो क्या 2 होने की संभावना पूरा पूरा है कि यहाँ पर 2 होगा, इसका मतलब बहुत सारे 2 यहाँ पर मिल जाएंगे और यहाँ पर भी हमको बहुत सारे 2 मिल जाएंगे, है ना। अब हमको फाइंड क्या करना है, सिर्फ 5 को यदि हम इसमें फाइंड कर लें तो हमको मिल जाएगा कि कितने जीरो होने वाले हैं इसमें, है ना। अब यहाँ पर जब 15 में देखेंगे तो आप क्या करेंगे, 15 पचे 75 होता है, 15 का आपका क्या करेंगे, 5 3 15 और एक और 5 कर लीजिए, 25 3 75 हो जाएगा, है ना। 15 पचे कर लीजिए या 25 3 कर लीजिए, वही है, ठीक है। अब ध्यान से समझिए, 5 पचे 25 3 75, यहाँ पे 2 आपको 5 मिल गए, इसमें 5 की संभावना है ही नहीं, क्योंकि जब भी 5 का मल्टीप्लाई होगा तो अंत में इकाई अंक पर हमेशा 5 आता है या तो 0 आता है। तो यहाँ पर ना तो 5 है ना तो 0 है, तो इसमें 5 आने की संभावना है ही नहीं। इसमें भी 5 नहीं आएगा तो इसको भी हमको काउंट नहीं करना है, इसमें भी 5 नहीं आएगा तो इसमें भी हमको काउंट नहीं करना है। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, 2 तो बहुत है, यहाँ पर भी 2 मिल जाएगा, यहाँ पर भी मिल जाएगा, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, यहाँ पर तो नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर 5 कितने मिलेंगे भाई, यहाँ पर भी देख लेते हैं। आप 225 कब पाते हैं, जब आप 25 का गुणा 9 बार करते हैं, 25 नवा 225 होता है। तो अब यहाँ पे देखिए आपको 5 गुणे 5 गुणे 3 गुणे 3 मिल गया। अब 3 हमसे कोई लेना देना नहीं है, यहाँ पर भी हमको 2 5 मिल गया।
ठीक है। अब इसके बाद यहां से अब हम कहीं लेना देना नहीं है। अब ध्यान से समझिए, 1 5 यहां पर मिला, 2 मिल गया, है ना, 3 हो गया, 4 हो गया, तो कितने 5 मिल गए हमको टोटल? तो हमको टोटल 5 मिले हैं 4। तो इसमें शून्यों की संख्या कितनी हो जाएगी? इसमें शून्यों की संख्या आपकी हो जाएगी 4 हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, एक बात और, यहाँ पर 25 9 225, ये भी तो एक जीरो है, इसको मैं क्यों छोड़ रहा हूँ, है ना। तो यहाँ पर एक जीरो और लगा लेंगे तो ये आपका हो जाएगा शून्य की संख्या 5 हो जाएगी, ठीक है। समझ में आया? नहीं समझ में आएगा तो इसको एक बार और देख लेते हैं। यहाँ पर ये तो क्लियर हो गया होगा। तो ये 225 गुणे 90 हो जाएगा, मतलब सॉरी 25 गुणे 90 हो जाएगा। यहाँ पर 5 गुणे 5 हो गया और ये कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा 9 गुणे 10, 10 में भी 1 5 होता है, ठीक है। तो 1 2 3 4 और 5, तो इसका आंसर जो आएगा वो आपका हो जाएगा 5, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका आंसर 5 हो जाएगा, इसमें शून्यों की संख्या 5 है। तो इस तरह से आप 5 की वैल्यू, 5 की संख्या निकालकर शून्यों की संख्या निकाल सकते हैं। हाँ, एक बात आपको ध्यान में रखना है कि उसमें 2 भी होना चाहिए, 2 होगा तभी पेयर बनेगा। कि हालांकि आप देख रहे हैं बहुत सारे 2 आपको मिल जाएंगे, यहाँ पर भी मिल जाएगा, हर जगह 2 मिल जाएगा, लेकिन 5 आपको फाइंड करना होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न आपका फिर से वही है, फैक्टोरियल से ही। ध्यान से देखिए, क्वेश्चन कह रहा है आपका कि 200 फैक्टोरियल में शून्यों की संख्या कितनी है। 200 फैक्टोरियल में शून्यों की संख्या कितनी है? तो 200 फैक्टोरियल में शून्यों की संख्या कितनी होगी? अब क्या करने जाएंगे, क्या गुणा करने जाएंगे क्या कि 200 से पहुंचा दीजिए आप 1 तक? ऐसा नहीं है, हमने आपको बताया कुछ भी नहीं करना है। आप 200 को उठा लीजिए और 5 से भाग करना शुरू करिए। कितनी बार जाएगा? 40 बार। फिर 5 से फिर दीजिए 8 बार जाएगा, फिर 5 से 1 बार जाएगा, अब नहीं जाएगा। कितना हो गया? 48 और 1 कितना हो गया? 49। अभी हमने 100 फैक्टोरियल में देखा तो वहाँ पे 24 जीरो थे, 200 फैक्टोरियल में कितने हो गए? 49 जीरो हो गए। इसी तरह से आप 300 का भी करिए, 400 भी का करिए, सब का फैक्टोरियल आप निकालेंगे तो इसी तरह से आप निकाल सकते हैं। 5 की संख्या को निकाल लीजिए, उसमें कितने 5 हैं और आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। चलिए एक इजी सा प्रश्न आपको देते हैं और देखते हैं कि आप लोग कितने बुद्धिमान हैं, है ना। यदि आपके पास बुद्धि होगा तो इस प्रश्न को तुरंत देखते ही सॉल्व कर लेंगे, और यदि बुद्धि नहीं है तो प्रश्न हल होने के बाद ही समझ में आएगा। एक प्रश्न में मैं लिख रहा हूं 10 प्लस 100, कितना लिखा मैंने? 10 प्लस 100 में शून्यों की संख्या बता दीजिए।
10 प्लस 100 में शून्यों की संख्या कितनी है? आपके पास ऑप्शन होगा 1, दूसरा ऑप्शन है 3 और तीसरा ऑप्शन है 4, नेक्स्ट ऑप्शन होगा आपका 2। तो अब आपको यहाँ पर ऑप्शन भी मिल गया है। अब आप देखकर आपको बताना है कि इसमें शून्यों की संख्या कितनी होगी। तो अभी तक तो आप सॉल्व कर लिए होंगे। तो इसका जो आंसर होने वाला है वो आपका आंसर कैसे, अब यहाँ पर देखिए दो तरीके हैं। जैसे आप मान लीजिए प्रश्न जल्दी जल्दी सॉल्व कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर देखते ही तुरंत लगेगा कि अच्छा इसमें 1 2 3 0 है, ठीक है 3 0 है, आप क्या करेंगे, आप ये वाला ऑप्शन लगा के चल देंगे, लेकिन तभी आपका ये प्रश्न गलत हो जाएगा। आप यहाँ पर देखिए ना, मल्टीप्लाई थोड़ी लगा हुआ है, प्लस लगा हुआ है। 100 प्लस 10 जैसे ही जोड़ेंगे ये कितना आएगा, 110। कितने हैं इसमें जीरो, सिर्फ 1, इसलिए ये वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। इसी तरह से यदि आपको और प्रश्न दिया जाए, कभी भी याद रखें 10 प्लस 100 प्लस 1000, तो आपको याद रखना है जब ऐसे प्रश्न मिले एक एक जीरो हमेशा बढ़ता जाए और प्लस लगाओ तो सबसे अंत में जो सबसे पहले होता है ना, शून्यों की संख्या उतनी ही होती है। इसका रीजन क्या होता है, ये जो एक होता है हर एक जीरो के नीचे आता चला जाएगा। जैसे यहाँ पर देखिए 1000, फिर 100 आ गया, फिर 10 आ गया, देखिए एक ही जीरो तो बना, बाकी ये भी एक हो जाएगा, ये भी एक हो जाएगा, ये भी एक हो जाएगा। इसी तरह से जितने भी यहाँ पे 4 जीरो कर लीजिए, फिर भी आपका शून्यों की संख्या इसमें एक ही आएगा, शून्यों की संख्या एक होगा। अब यहाँ पे यही आपको समझना है, जब इस तरह से क्रम से बढ़ते होंगे तो आपको शून्यों की संख्या हमेशा एक ही मिलेगा, हमेशा एक मिलेगा, है ना। ये ध्यान रखना है कि ये 10 हो, फिर एक जीरो बढ़ जाए, फिर एक जीरो बढ़ जाए, फिर एक जीरो बढ़े, है ना। ज़्यादा बढ़ेगा कम बढ़ेगा तो वो आपको ध्यान में रखना है। कम बढ़े, एक सीक्वेंस से बढ़ता चला जाए तो आपको ध्यान में रखना है। ये तो आपको प्लस हो गया, लेकिन यहीं पर यदि मैं क्वेश्चन को पलट दूं और यहाँ पर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तब जाकर ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब इसका गुणा करेंगे तो शून्यों की संख्या 3 हो जाएगी। जैसे ही 10 का 100 में गुणा करेंगे तो वो 1000 हो जाएगा। आगे चलेंगे, इसी प्रश्न में हम देखिए यहाँ पर एक मल्टीप्लाई लगा दें, प्लस के स्थान पर यहाँ पर लगा दें, इसको हटा दीजिए। अब आपको बताना होगा जीरो की संख्या। तब आप जब गुणा रहता है तो आप देख लीजिए 1 2 3 4 5 6, तो यहाँ पर शून्य की संख्या आराम से आपको पता चल जाएगी। इसमें जो शून्यों की संख्या है वो कितनी है, वो आपका 6 है। ठीक है, चलिए एक प्रश्न और देखते हैं, एक क्वेश्चन और देखिए। 10 के घात में 1 गुणे 10 के घात में 3 गुणे 10 के घात में 2। अब यहाँ पर आपको बताना है इसमें शून्यों की संख्या कितनी है, है ना। जब आपको 10 के घात में 1 लिखा है इसका मतलब इसमें कितने जीरो हैं, 1। जब आपका 10 के घात में 5 लिखा रहता है इसमें इसका मतलब ये क्या लिखा हुआ है, 1 2 3 4 5, 5 शून्य लगाना होता है। 10 के घात 2 लिखा हुआ है इसका मतलब इसमें 2 शून्य होंगे। तो आपको पहले से ही पता होता चला जा रहा है कि जितने घात लगे हैं ना उतने ही जीरो होगा।
जितना घात लगा है उतना ही जीरो होगा। 10 का स्क्वायर आपने किया तो 100 हो जाता है ना, देखिए 2 जीरो हो गया। उसी तरह से यहाँ पर एक घात लगा हुआ है, इसका मतलब इसमें शून्य की संख्या 1 है, यहाँ पर 3 लगा हुआ है 3 है, यहाँ पर 2 लगा हुआ है, जोड़ दीजिए सबको, 2 3 5 1 6, इसमें शून्य की संख्या कितनी हो जाएगी 6, इसमें 6 जीरो होगा। और इसी तरह से यह आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। 1 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 4 गुणे 5 गुणे डॉट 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 करते हुए गुणे 100 तक। अब इसमें क्या होता है कि इसमें कुछ सम संख्याएं हैं और कुछ विषम संख्याएं हैं, तो सम संख्याएं और विषम संख्याएं दोनों हैं। तो एक बार मान लीजिए क्या हो गया, इन दोनों में झगड़ा हो गया है ना, शून्यों के बंटवारा के लेकर समझिए ऐसा कि झगड़ा हो गया। तो क्या कहेगा कि भाई विषम वाला अलग मैं हो जाऊंगा और सम वाला मैं अलग हो जाऊंगा। तो आप ये देखिए यहाँ पर ध्यान से, जैसे ही विषम वाला अलग होता है तो सबसे पहले क्या आएगा, 1 आएगा, और उसके बाद क्या आएगा, 3 आएगा, फिर उसके बाद क्या आएगा, 5 आएगा, फिर 7 आएगा, फिर 11 आएगा, सॉरी 9 भी आएगा, फिर डॉट डॉट करके आपका 99 तक चला जाएगा। और सम वाला अपना क्या लेके आएगा, 2 4 6 8 10 डॉट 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 करके 100 तक जाएगा। अब ध्यान से देखिए, जब ये विषम वाला अलग होता है, मतलब 1 से लेकर यदि विषम संख्याओं का मल्टीप्लाई किया गया होता है, जब विषम संख्या का मल्टीप्लाई किया गया है तो वहां पर आप एक चीज देखिए ध्यान से कि यहाँ पर कहीं आपको 2 मिलेगा क्या? पूरे के पूरे विषम संख्या में 2 कहीं पर भी नहीं मिलेगा। 5 तो बहुत मिल जाएंगे, 5 मिलेगा, 15 मिलेगा, 25 में मिलेगा, 35 में मिलेगा, तो 5 तो बहुत आपको मिलेंगे, लेकिन 2 नहीं मिलेगा, तो पेयर बनेगा ही नहीं, जोड़ा बनेगा ही नहीं, है ना। मान लीजिए ऐसे समझिए कि ये एक गांव है 1 से लेके 100 तक, है ना, और यहाँ पर शादी करवानी है। जितने मेल होंगे उतने ही फीमेल होने चाहिए, जितने मेल होंगे उतने ही फीमेल होंगे, तभी तो एक पेयर बनेगा, तभी तो शादी होगी। तो यहाँ पर जब इनका बंटवारा हो गया तो इस साइड तो बहुत सारे मेल आ गए, है ना। 5 को आपको मेल मानना है और 2 को आपको फीमेल मानना है। इस साइड तो बहुत सारे मेल थे, बहुत सारे मेल चले आए, लेकिन आप ये समझिए यहाँ पर तो फीमेल एक भी नहीं है। जब एक भी फीमेल नहीं है तो पेयर बनेगा ही नहीं, शादी होगी ही नहीं। इसका मतलब इधर जीरो की संख्या तो ना के बराबर है ही नहीं, जीरो की संख्या होगी नहीं। तो आपको यहाँ पर एक चीज़ सीखने को मिल रहा है कि जब आपको विषम संख्याओं का मल्टीप्लाई करके पूछे कितना जीरो है तो एक भी नहीं होगा, जीरो एक भी नहीं होगा, जीरो की संख्या जीरो हो जाएगी।
लेकिन इस तरफ आप आएंगे तो 2 की संख्या बहुत मिलेगी। क्या 5 मिलेगा क्या? आप तो कहेंगे 5 तो विषम होता है तो इस तरफ रहेगा, तो यहाँ पर आपको 10 मिलेगा, 20 मिलेगा, 30 मिलेगा, 40 मिलेगा, इस तरह से मिलेगा जिसमें 5 होता है। मतलब ऐसा है कि यहाँ पर भी कुछ मेल आ गए, कुछ पुरुष आ गए हैं, और जब कुछ मेल है और बहुत सारे यहाँ पर फीमेल हैं तो जितने मेल हैं उतने की ही शादी हो सकती है। मतलब जितने यहाँ पर 5 होंगे उतना ही पेयर बनेगा, और जितना पेयर बनेगा उतना ही आपका 0 होगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे कैसे समझेंगे कि कितना 0 है, अब ध्यान से देखिए। इसको आप कैसे लिख सकते हैं, 2 गुणे 1, इस 4 को क्या लिखेंगे 2 गुणे 2, इस 6 को क्या लिखेंगे 2 गुणे 3, इस 8 को क्या लिखेंगे 2 गुणे 4, इस 10 को क्या लिखेंगे 2 गुणे 5। इसी तरह से आप लिखते जाएंगे और 100 तक पहुंचेंगे तो लिखेंगे 2 गुणे 50। समझ में आया ये बात? समझ में आया? तो 2 गुणे 1, 2 गुणे 2, 2 गुणे 3 करते हुए आप 2 गुणे 50 तक चले गए। अब आपको ये समझना है, आप देखिए इसमें 2 कितने हैं, हर एक अंक में एक 2 है, मतलब 2 से लेके कहाँ तक 50 तक गए। इसका मतलब ये है कि आपकी इसमें कितने संख्याएं हैं, 2 5 50 हैं। तो आप ये कह सकते हैं, जैसे मान लीजिए 2 गुणे 1, 2 गुणे 2 ऐसा लिखा हो, तो आप यहाँ पर इस 2 को इस 2 को कॉमन ले सकते हैं। तो कितने 2 हो गए, 1 और 2, तो 2 के घात में 2 करेंगे तो यहाँ पर आपको 50 तो 2 मिल रहे हैं ना। देखिए 1 2 3 4 5 ऐसे करते हुए 50 तक जाएंगे। तो यहाँ पर हम 2 के घात 50 क्या कर लेते हैं, कॉमन ले लेते हैं। क्या करते हैं, कॉमन। अब ध्यान से देखिए, जैसे ही इसको कॉमन लेंगे ना तो यहाँ पर ये जो 1 है बचेगा 1, यहाँ पर ये आपका 2 बचेगा, यहाँ पर ये आपका 3 बचेगा, है ना, फिर उसके बाद 4 बचेगा, फिर उसके बाद 5 बचेगा, और डॉट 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 करते हुए हम लोग 50 तक चले जाएंगे। अब आप एक चीज़ देख रहे होंगे कि जैसे ही हमने 2 को कॉमन लिया तो यहाँ पर आपको क्लियर हो गया होगा कि ये 50 का तो फैक्टोरियल है। मतलब आप यहाँ पर सीधे कर सकते हैं कि यदि हम पता करना होगा 5 कितने हैं तो 50 से भाग दे दीजिए, 10 बार जाएगा, 5 दूने, मतलब कुल मिला के यहाँ पे 12 ठो कितने हैं, 5। यहाँ पे 5 कितने हैं, 12। 5 की संख्या है 12, तो 100% इसमें भी और 2 हैं, और ये देखिए 50 लोग तो पहले से ही बाहर खड़े हुए हैं। तो जितने लोग अंदर होंगे या जितने लोग बाहर हैं, तो आप लोग 12 पेयर बनेगा और 12 लोगों की शादी हो जाएगी, मतलब 12 पेयर बनेगा तो 12 आपके इसमें 0 हो जाएगा। 0 की संख्या कितनी होगी, 0। अब क्या परीक्षा में आएगा ऐसा प्रश्न, तो क्या हमको कॉमन वॉमन लेना पड़ेगा? ये तो मैं आपको समझा रहा था कि किस तरह से हमको कॉमन लेना सीखना है और किस तरह से ये पेयर बनता है, क्यों सम संख्या के लिए अलग, विषम संख्या में एक भी जीरो नहीं, इसमें सम संख्या, ये सारी चीज़ें कैसे होती हैं। आपको यहाँ पर ये समझने को मिला होगा कि जब भी विषम संख्याओं का मल्टीप्लाई आपसे पूछेगा ना, तो आपका जीरो जो होगा वो हमेशा जीरो ही होगा, एक भी इसमें जीरो नहीं होगा, है ना। इसमें देखिए कितने जीरो हैं, 12 तो इसमें जीरो हो जाएगा इतना गुणा करने के बाद। चलिए आगे चलेंगे, आगे हम लोग अच्छा इसी में समझ लेते हैं, स्पेस है, है ना, ये तो समझ में आ गया होगा। चलिए एक प्रश्न मैं लिखता हूँ, 2 गुणे 4 गुणे 6 गुणे 8 डॉट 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 करके आपको 44 तक जाना है, है ना। चलिए 88 कर लीजिए इसको, 88 तक जाना है भाई। अब इसको ध्यान से समझिए, 88 तक जाना है तो हमको क्या करना होगा, कुछ भी नहीं करना है। हमको पता है कि हम इसको इस तरह से तोड़ सकते हैं। अभी देखिए समझिए इसको, अभी मैं बता दे रहा हूँ और सरल तरीके से कैसे सॉल्व करना है। इसमें शून्यों की संख्या निकालना है तो आप यही कर सकते हैं ना, इसमें से 2 गुणे 1, 2 गुणे 2, 2 गुणे 3, इसी तरह से सम संख्याओं को डिवाइड करेंगे, अंत में जाएंगे 2 गुणे 44 तक जाएंगे। इसका मतलब हम लोग इसमें टोटल संख्या कितनी है, 44। तो आप क्या करेंगे, 2 के घात 44 कॉमन लेंगे और ये बन जाएगा आपका फैक्टोरियल। किसका फैक्टोरियल बनेगा, यही जो लास्ट में बचता है डट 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 करके 44। तो 1 से लेके जब अंत तक गुणा होता है जहाँ तक, वही फैक्टोरियल होता है। अब इसी में हमको पता करना है क्योंकि इसमें 5 आएगा, क्योंकि 10 अभी आएगा, 20 आएगा, 30 आएगा। तो यहाँ पे 44 आ गया, 44 में देख लीजिए कितने 5 हैं, 44, 5 8 40 और 5 1 का 5 हो जाएगा, देखिए 8 1 9, तो 9 इसमें 0 हो जाएगा। अब 5 इसमें 5 की संख्या कितनी है, 9 है, तो जाहिर सी बात है पेयर भी 9 ही बनेगा, तो 9 आपके 0 इसमें हो जाएगा। ठीक है, चलिए एक प्रश्न और लिखिए, समझिए, 3 गुणे 6 गुणे 9 गुणे 12 गुणे 18 डॉट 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 करके आप 33 तक चले जाइए। अब बताइए इसमें 0 की संख्या कितनी है। अब आप कहेंगे अच्छा यहाँ पर 15 भी तो आएगा, 15 है ना, ये 3 का पहाड़ा है, 3 दूना 6 त्रिका 9, और सॉरी 3 दूना 6 3 त्रिका 9, 3 चौक 12, 3 चौक 15, 11 तक गया है। इसको समझने की कोशिश करिए और समझिए क्या इसमें कितने जीरो होंगे, है ना। तो क्या करेंगे, एक ही काम कर सकते हैं, जैसे हम लोग पहले साल के 3 गुणे 1, 3 गुणे 2, 3 गुणे 3, 3 गुणे 4, है ना, इस तरह से हुआ। मतलब ये कहाँ तक जाएगा, 3 गुणे 11 तक, 11 तक जाएगा। इसका 3 के घात में 11 कॉमन ले लीजिए, ये बन जाएगा 1 गुणे 2 गुणे 3 गुणे कहाँ तक, 11 तक बनेगा। अब 11 में देख लीजिए कितने 5 आए हैं, क्योंकि अब यहाँ पे 5 नहीं देखना होगा, अब आपको 2 देखना होगा। 2 और 5 दोनों को देख लेते हैं क्योंकि 3 से हमसे कोई लेना देना है नहीं। अच्छा अब देखिए 1 गुणे 2 गुणे 11 गुणे 3 11 तक है, तो इसमें 5 कितने आएंगे, 5 आपको निकालना होगा, 5 दूनी 10, बस यही होगा। मतलब 2 इसमें 5 होंगे और 2 कितने होंगे, 2 का निकालेंगे तो 2 छक्का 12, 2 पचे 10 हो जाता है, 2 दूना 4 हो जाता है और 2 एका 2, मतलब 5 2 7 1 8। तो इसमें 8 तो क्या है, 2 है, लेकिन 5 कितने हैं, सिर्फ और सिर्फ 2।
8 ठो 2 है और 2 ठो क्या है, 5 है, तो पेयर कितने का बनेगा, सिर्फ और सिर्फ 2 का, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, 2 0 होगा। ठीक है, तो समझ में आ गया होगा ये सारी चीज़ें, है ना। सिर्फ 5 का भी निकाल के आप फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि आपको यहाँ पे सीधे दिख रहा है ना 1 2, उसके बाद आपको क्या मिलेगा, 4 मिलेगा, तो बहुत सारे 2 मिल जाएंगे, तो आप 5 का निकाल सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। यहाँ से कोई डाउट होता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके बाद हम लोग आगे और भी प्रश्न थोड़ा सा देखते हैं। अब हम लोग आगे समझते हैं, एक प्रश्न और लिखते हैं, यही प्रश्न लिखते हैं 3 गुणे 6 9, ये 3 का जो है मल्टीप्लाई है, डट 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 51 तक जाएंगे। अब क्या हम हर बार यही करने वाले हैं कि 3 1 3 2 3 3 यही हर बार करेंगे? ऐसा कुछ भी अब आपको नहीं करना है। ये तो आपको बेसिक था, क्या उसका कंसेप्ट है, किस तरह हम लोग करते हैं वो। इसका सीधा सीधा एक रिजल्ट निकलता है जब आप देखें कि कोई मल्टीप्लाई दिया गया हो, मतलब किसी का पहाड़ा दिया गया हो, और वो चाहे जहां तक चला जाए, आपको पहले वाले से उठा कर ये लास्ट वाले को क्या कर देना, भाग कर देना है। जैसे 3 से भाग देंगे तो क्या जाएगा, 17। जैसे ही ये 17 आया, बस इसी 17 में आप पता कर लीजिए कितने फैक्टोरियल 5 के हैं, है ना। 5 3 15 हो गया, 3 तो इसमें 5 आएंगे पूरे में, तो 3 शून्य की संख्या कितनी हो जाएगी, 3 हो जाएगी। निकल गया। तो कुछ भी नहीं करना है आपको, बस ये करना है कि जब आपको ये दिख जाए कि किसी चीज़ का पहाड़ा है, पहाड़ा का मतलब जैसे 1 गुणे 2 गुणे 3, वो तो 1 का भी पहाड़ा होता है फैक्टोरियल, 2 यहाँ पे 3 का पहाड़ा है। जब वो पहाड़ा होता है, है ना, तब आपको यही समझना है कि पहले वाले को जिसका भी पहाड़ा रहता है लास्ट वाले से आप लोग भाग देंगे, जितना आएगा उसी का आप 5 कितनी संख्या उसमें 5 होगी निकाल लीजिए, आपको आंसर पता चल जाएगा। ठीक है, चलिए एक बार 4 का भी पहाड़ा लिख के आपको दिखाते हैं। 4 दूनी 8, 4 3 12, 4 चौका 16, डट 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 करके 444 तक पहुंच जाते हैं। अच्छी बात है, पहुंच गए तो आप पहुंच जाइए, हम 0 तक पहुंच जाएंगे। इसमें 0 की संख्या कितनी होगी, डिवाइड बाई 4 करेंगे, 1 1 1 आएगा, 1 1 1 में देख लीजिए 5 कितनी है, डिवाइड करिए 20 बार जाएगा, फिर करिए 5 चौका, फिर अब जाएगा नहीं तो 20 और 4 24 होता है, तो जाहिर सी बात है आपका इसमें 0 की संख्या जो होगी वो 24 हो जाएगी। यहाँ पर अच्छा एक गलत है, यहाँ पर ये 22 बार जाएगा ना, हाँ ये 22 बार जाएगा और ये 26 हो जाएगा। ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ये 22 हो जाएगा, 22 4 26 हो जाएगा। अच्छा ये 100 होता। चलिए तो यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब कुछ ऐसे प्रश्न लेते हैं जिनको देखने पर तो सवाल बहुत प्रश्न आसान लगेगा, लेकिन दिमाग वहाँ पर हिल जाएगा। जैसे हम लेते हैं 10 का गुणज, 10 गुणे 20 गुणे 30 गुणे 40 गुणे डट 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 100 तक ही लेके पहले ट्राई करते हैं कि आपको समझ में आता है या नहीं आता है। तो आपको मैंने क्या बताया कि आप चलिए जैसे पहले मैंने बताया वैसे कर लीजिए। 100 का भाग देंगे 10 आएगा, अब 10 का निकाल लीजिए 5 दूनी 10, क्या इसमें 2 ही 5 हैं?
आपको दिख रहा है ऐसा कुछ? बिल्कुल नहीं है। चलिए बेसिक पे समझते हैं। इसको 10 को लिखेंगे तो क्या करेंगे आप समझिए, यहाँ पे 10 पे लिखेंगे 10 गुणे 1, 10 गुणे 2, इसका लिखेंगे 10 गुणे 3, इसी तरह से अंत में आएंगे तो 10 गुणे 10, 10 10 बार कॉमन लेंगे और उसके बाद यहाँ पर समझिए 1 गुणे 2 गुणे 3 गुणे डट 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 10 तक जाएंगे। अब इस 10 में पता करिए कितने हैं, अभी आपने पता किया 5 2 10, तो इसमें 5 कितने हैं, 2 बार है। इसमें 5 कितनी है, 2 बार, एक तो इसमें होगा, एक यहाँ पर है, तो 2 बार शून्य की संख्या तो यहाँ पर मिलेगी, है ना। अब यहाँ पर देखिए 10 के घात 10, पहले से ही 10 शून्य पहले से ही बाहर है, तो 10 ये 2 ये 10 ये 2 ये, कितने शून्य हो गए, 12। तो 10 वाले कंडीशन में आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है। <clears throat> चलिए अब इसी प्रश्न को और एक्स्ट्रा कर लेते हैं। अब आप अपने आप से बताएंगे, सॉरी ये 10 गुणे 20 गुणे 30 गुणे डॉट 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 1000 तक बता दीजिए। तो कुछ भी नहीं करना है। अब आपको ये पता हो गया कि जैसे ही 10 आप देख रहे हैं तो इसके बाद 100 आ रहा है, तो यहाँ पे जैसे भाग देंगे कितने बार जा रहा है, 10 बार, इसी के घात ही तो लगाना था, तो यहाँ पर 10 है तो हमको लगा दीजिए, इससे भाग देंगे 100, मतलब 10 के घात में 100 आ जाएगा। तो यहाँ पर 100 जीरो तो पहले से फिक्स हो गया, इसका मतलब ये 1 गुणे 2 गुणे 3 गुणे कहाँ तक जाएगा, 1000 तक जाएगा, सॉरी 100 तक जाएगा। अब ये 100 में निकाल लीजिए, 100 को आपको पता है पहले से ही 100 फैक्टोरियल में कितने जीरो होते हैं, 24 होते हैं। 5 से भाग दीजिए 20, 5 चौका 20, देखिए 24 हो गया। तो 24 जीरो यहाँ पर, 100 जीरो यहाँ पर, ये आपका हो गया 124। तो टोटल इसमें कितने जीरो की संख्या हो जाएगी, 124 जीरो की संख्या हो जाएगी, ठीक है। अब एक बात हमेशा समझिए, यदि किसी भी सीरीज में यदि 5 का गुणा मिल जाए तो 5 के गुणा में हमेशा 2 निकालना। जैसे मान लीजिए 5 गुणे 10 15 20 डॉट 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 करके हम 50 तक जाते हैं। तो इसमें आप देखिए बहुत सारे 5 मिलेंगे हमको, है ना, बहुत 5 मिलेंगे, लेकिन पेयर कैसे बनता है 5 और 2 का। तो इसमें हम क्या करेंगे, 5 ना निकाल के हम इसमें 2 की संख्या निकाल लेंगे कि इसमें 2 कितने हैं। देखिए तो ये 5 से भाग देंगे कितनी बार जाएगा, 10 बार। इसमें 2 निकाल लीजिए कितनी है, एक ही बार है, एक तो यहाँ पर 20 मिल जाएगा। तो एक तो आपको कंडीशन इसी तरह से इसको सॉल्व करना, ये आपको होमवर्क में मिल रहा है, मैं आपको ये नेक्स्ट क्लास में इसका जवाब दूंगा, है ना। इजी है बिल्कुल, इसी तरह से निकालने की कोशिश करिए। जब आप कभी भी सीरीज में फंस जाएंगे तो आपको बेसिक पहले मैंने बता रखा है, वैसे ही सॉल्व करिए। आपको पहले ये डिवाइड करना है, चलिए इसको आप कल ही बताइएगा, नेक्स्ट क्लास में कमेंट करके बताइएगा यदि आपको समझ में आता है तो, ठीक है। चलिए तो आज का क्लास यहीं पे कंप्लीट करते हैं, है ना। तो यहाँ पर शून्यों की संख्या कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट क्लास में हम लोग विभाज्यता और शेषफल प्रमेय के विषय में पढ़ेंगे। देखिए जो number system जो चैप्टर है आपको समझने की ज़रूरत है। 5 6 7 क्लास हो सकता है, 8 क्लास इसका बने, तो जितना भी क्लास बनता है उसको ध्यान से समझिए कि क्या बताया जा रहा है। इसीलिए मैं बेसिक और कंसेप्ट जानबूझकर बता रहा हूँ। बहुत सारे टीचर ऐसे होते हैं कि आपको क्या किया जाएगा, आपको ट्रिक बता दिया जाएगा, देखिए भैया इसका ये ट्रिक है, आप बस ये क्वेश्चन देखिए, लेकिन आप ट्रिक लेके कहाँ तक जाएंगे? ट्रिक लेकर आप जैसे मान लीजिए 1 गुणे 2 गुणे 3 गुणे 4 गुणे, भाई देखिए ये आपका हो गया 75, इसमें बता दीजिए शून्य की संख्या, आपको यही बताया जाएगा कि तुरंत आप 75 क्या करिए निकाल दीजिए, 5 इसमें देख लीजिए कितने हैं। लेकिन जब ऐसे प्रश्न आ गए, घुमा दिए, तब आप क्या करेंगे, 100 में भाग देंगे। आप तो 1 से भी जाएंगे 100 तक तो भी वही संख्या आ जाएगी 24, यहाँ पर जाएंगे तो इस तरह से आपको नहीं करना है। ट्रिक जो होता है वो आपको एक लिमिट क्वेश्चन तक ही रखता है, लेकिन जो बेसिक और कॉन्सेप्ट रहता है ना वो आपको सभी प्रश्नों को खोल के रख देता है, सभी प्रश्नों का राज उसके पास होता है, क्योंकि आपका बेसिक और कॉन्सेप्ट क्लियर है। और वही हमको चाहिए, जितने भी हमारे स्टूडेंट हैं वो सभी बेसिक और कॉन्सेप्ट को सीखें, आखिर शून्यों की संख्या होती क्या है, कहाँ से ये सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है। अब यदि आपने इस क्लास को देखा है, इस क्लास को देखने के बाद आपका जीरो की संख्या का एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। आप किसी भी चैप्टर से लगा लीजिए, सॉरी किसी भी किताब से लगाइए, देखिए इसमें शून्यों की संख्या यदि नहीं आ रहा है तो आप डाउट है तो आप सीधे क्या करेंगे, कमेंट करके पूछ सकते हैं, कोई भी प्रश्न हो शून्यों की संख्या से तो। हाँ, एक बात और है, अभी इसका लेवल मैंने पुलिस तक ही रखा है क्योंकि ये पुलिस का वर्दी बैच है, तो यहाँ पर वही लेवल रखना है, नहीं तो अभी हाई और हाई भी सवाल रखना हो तो और भी हार्ड प्रश्न अगर हमको रखने हो तो बहुत सारे ऐसे प्रश्न होते हैं जो एसएससी के लेवल के होते हैं, तो उस सब प्रश्नों को हमको यहाँ पे नहीं देखने की ज़रूरत है, है ना। चलिए ठीक है, तो यदि आपको क्लास अच्छा लगा हो तो आप क्या करेंगे, लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे सभी लोगों को। और उसके बाद यदि आप चैनल पे पहली बार होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करेंगे, टेलीग्राम चैनल होगा, ज्वाइन कर लीजिएगा उसको, और वहाँ पे सभी के सभी क्लासेस का आपको पीडीएफ मिलता जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।